Students हम कर रहे थे हमारा class 6 Richard Getting to know plants तो इस chapter का मैंने आपको थोड़ा सा करवाया था धिर्फ इंटरोड़क्शन दी थी तो एक बार मैं आपको थोड़ी से इंतरोड़क्शन देती हूं getting to know plants इस chapter में हम plants के बारे में पढेंगे उन्न कौन-कौन एक हμοई परब और में खती था unless करें आए उनकी टाइपस के बारे में डिसकस करेंगे कैसे परेव करते हैं तो firstly हमारे मतलब हों करते हैं लिविंगर ऑफ दी कान्स आफ एक्सेंप्लिफायद बाइड रूढ्रिग जैसे शर्प नोहते हैं इसजो होते हैं इनको प्लांट की टागिरी में हम चुन्सीडर करते हैं आपने इनके बारे में सुना होगा तो उसके बाद फोटो सेंथिस होती है ठीक है उसके बाद क्या होते हैं यह ग्रीन पिगमेंट का यूज करते हैं ख्लोरोफाइल का ठीक है तो सबसे पहले यह जानुआ प्लांट्स का प्लांट्स अपना फूर्ड जो होता है खुद पर पेर करते हैं ठीक है तो यह आपको मैंने पहले भी पढ़ाया था एक चैप्टर में जब हमने सेकिंड चैप् तो सबसे पहले आप देखो मतलब जो हमारे प्लांट्स होते हैं उसकी टाइप्स होती है तो फर्सली हम इसके टाइप्स और प्लांट्स डिसकस करेंगे तो फर्स देखो इसकी कौन सी टाइप होती है थिरी टाइप्स होती है हर्ब शर्ब और ट्री तो फर्स हमारी बारे में क्या है फिर्श्ली तो देखो इसकी मैंने एक शोगी ही इसकी बिक्चर तो देखो आप हर्ब्स दिखते कैसे हैं ठीक है तो हर्ब्स से बैसे लग रहे है ये मैडिसं ग्यारा से रिलेटर होंगे ठीक है तो यह क्या होते है Plants with green and tender steams are called herbs तो इसकी मतलब जो होते हैं Green plants होते हैं शोटी-शोटी plants होते हैं आप देखो ठीक है उनको herbs बोलते हैं They are usually short तो ये बहुत ज़्यादा छोटे होते हैं इनकी कोई ज़्यादा branches नहीं होती है और ये क्या करते हैं They are so used for food, flavoring, medicine or perfume इनका use किसके लिए किया जाता है Food बनाने के लिए किया जाता है और flavor डालने के लिए और medicines में जूज किया जाता है तो देखो मैंने नीचे आपके लिए डाइग्राम शोगी है Bacels होगे ठीक है तो नेक्स देखो आपके लिए Padina हमारा herbs है कड़ी पत्ता चिर्विल हो गया मिंट हो गया तो अर्गैनो हो गया रोजमेरी, सेग यह हमारे herbs है इनको हमें as a medicine भी यूज करते है as a flavor भी आप देखते हो सबजी वगेरा में मिंट को डालते है अच्छे flavor के लिए और आप देखते हो गर पे चट्नी वगेरा भी बनाई जाती है इसकी तो यह उसके लिए यूज होते है तो बच्चे देखो मैंने आपके लिए शो किया है अर्गैनो रोजमेरी सेगे यह हमारे सभी जो होते हैं herbs की केटागिरी में आप इनको रखोगे तो नेक्स्ट बच्चे हमारी सेकंड टाइप है शर्ब तो शर्ब क्या होते हैं शर्ब की हम सिर्फ definition करेंगे याज हम सम प्लांट्स है थी स्टीम ब्रांचिस और नियर दी बेस तो जो कुछ होते हैं उसकी ब्रांचिस नियर दी बेस होती है बलकुल ही जो हमारी अर्थ होती है हुआं से रूट्स निकलते है उसके बिलकुल नीचे होती है देखो मैंने शो किया गया इस स्टम happens बट नौट वैरी सिक इनकी स्टम बहुत ज्यादा हाड होती है लेकिन बहुत ज्क प्लांट बfal गहाँ होती है ऐसे बारे में हम नेक्स वीडियो में हम हमारी 3rd टाइप त्री के बारे में पढ़ेंगे, आज हमने हर्ब और शर्ब के बारे में डिस्कुस किया है, सिर्फ तो नेक्ट सम् ट्री के बारे में पढ़ेंगे, तो आप जल्दी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, और किसकी प्रीविज वीडियो मिस होगी तो आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके सिक्स क्लास अली प्लेडिस्ट देख सकते हूं थैंक यू